बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। Welcome back to my channel. आज का हमारा वीडियो है Fried Fish. ये दरअसल पिछली वीडियो का कंटिन्यूएशन वीडियो ही है, जो काली मिर्च का चार वाला वीडियो मैंने बताया था, उसी के साथ का वीडियो है। ये वाली जो कॉम्बिनेशन है काली मिर्च का चार और Fried Fish, बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। गर्मा गर्म स्टीम्ड राइस के साथ काली मिर्च का चार और Fried Fish खाएं, बहुत टेस्टी रहेगी। तो चलिए बनाते हैं आज हम Fried Fish. तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी रेसिपी बनाना। fishfry बहुत आसान है और बहुत कम टाइम पे बन जाती है और बहुत कम Ingredients यूज़ होते हैं fishfry बनाने के लिए। तो चलिए देखते हैं कैसे फ्राई करें फ़िश। इसके लिए हमें चाहिए एक के जी फ़िश, करीब करीब एक के जी फ़िश मैंने ली है, बोनलेस फ़िश ली है। आप चाहें तो बोनलेस लें या विद बोन्स, जैसे आपकी पसंद। एक के जी फ़िश, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक डेढ़ टेबलस्पून मिर्ची पाउडर, नॉर्मल मिर्ची पाउडर, एक टीस्पून fish masala, दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, अदरक लहसुन का पेस्ट दो टेबलस्पून और नमक हस्बे जायका, और फ्राई करने के लिए Oil. मैरिनेट करने के लिए एक खुला बर्तन ले, उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालिए, हल्दी पाउडर डालिए, मिर्ची पाउडर डालिए, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालिए, में fish masala डालिए। fish masala बाज़ार का है, और हस्बे जायका नमक। फिर उसमें कॉर्नफ्लावर डालिए दो टेबलस्पून और दो से तीन टेबलस्पून Oil डालकर इसको इस इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, पूरी तरह अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर इसमें फ़िश ऐड करें और फ़िश को मसालों में अच्छे से मिलाइए।
अच्छे से सारे मसाले फ़िश पीसेस को लग जाए, अच्छी तरह उसको हर पीस को मसाला लगाइए और ऐसे साफ़ करके ढककर आधे घंटे के लिए रख दे। कम से कम पंद्रह से बीस मिनट या आधा। फ़िश को मैरिनेट किए हुए आधा घंटा हो चुका है। चलिए हम अब इसे फ्राई करते हैं। इसके लिए एक पैन रखें गैस पर, उसमें Oil डालिए आधा कप और Oil को medium flame पर गर्म करें और medium flame पर ही एक एक पीस डालकर फ्राई करें। सारे पीसेस एक साथ ना फ्राई करें, आपको पलटाने में मुश्किल होगी, फिर फ़िश पीसेस टूट जाएंगे। batches में फ्राई करिए, थोड़े थोड़े पीसेस डालकर और पलट पलट कर उसको फ्राई करिए। जब आपके मनपसंद crispiness आ जाए पीसेस में, ऐसे पलट पलट कर फ्राई करिए। दोनों साइड से अच्छे से फ़िश फ्राई हो जानी चाहिए। मीडियम टू स्लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे। फ़िश पीसेस ज़्यादा देर नहीं फ्राई करेंगे, फ़िश पीसेस बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। एक बार फ्राई हो जाए तब उसको टिश्यू पेपर प्लेट में टिश्यू पेपर रखें और उसमें निकाल लें। सारे पीसेस एक एक करके निकाल लें और थोड़ा हल्के हाथ से निकालें वरना पीसेस टूट जाएंगे। ऐसे ही करके आपके सारे फ़िश पीसेस फ्राई कर लीजिए और उसको पेपर में, प्लेट में निकाल लीजिए। तो ये हो गई आपकी फ़िश फ्राई रेसिपी तैयार। इसको खाइए काली मिर्च के चार और गरम गरम खाने के साथ, स्टीम्ड राइस के साथ। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियोस की सारी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए आप सब को और कौन-कौन सी रेसिपीज़ देखना चाहेंगे। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी आप सबके रिक्वेस्ट को पूरा करने की। तो आज के लिए इतना ही। दुआओं में याद रखिए, आपका और आपके अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ फिर अगली बार एक और अच्छे रेसिपी के साथ। तब तक के लिए QURAISHISKITCHEN से मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।